नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, माँ लक्ष्मी खुद कहती हैं, माँ लक्ष्मी का वरदान है कि जो इंसान अपने घर में झाड़ू लगाता है, माँ लक्ष्मी उनका घर धन से भर देती हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसा कौन सा वेला है जिस वेले पर अगर आप झाड़ू लगा लेते हैं तो वो समय आपकी किस्मत को बदलने वाला हो जाता है। वो समय आपके जीवन से वो हर दुख दर्द को बाहर कर देगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने अनुसार अपने घर की साफ़ सफाई कर रहे हैं, आप भी माता लक्ष्मी के सच्चे भक्त हैं, तो आप यह आज का वीडियो आखिर तक ज़रूर देख लीजिए और जान लें कि माता लक्ष्मी किस समय झाड़ू लगाने पर खुश होती हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दें और आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आपको ऐसा ही ज्ञान प्राप्त हो सके। और माँ लक्ष्मी के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें। माँ लक्ष्मी और भगवान श्री कृष्ण आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। दोस्तों, हिंदू धर्म शास्त्री और महान ज्ञानी Chanakya जी ने अपनी chanakya niti में इस बात का जिक्र किया है कि हर व्यक्ति जब अपने घर की साफ सफाई समय अनुसार करते हैं तो वो माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करते हैं। जी हाँ दोस्तों, झाड़ू को भी माता लक्ष्मी का दूसरा स्वरूप समझा गया है। Vastushastra और ज्योतिष शास्त्र कहते हैं कि लक्ष्मी स्वरूप झाड़ू अगर जिस घर में साफ सुथरे माहौल में होती है, यानी कि झाड़ू को देने के बाद उसे साफ सुथरी जगह पर रखा जाता है, वो घर हमेशा माता लक्ष्मी की कृपा की दृष्टि के अंदर होता है। आप झाड़ू देने का समय सिलेक्ट कीजिए, ऐसा नहीं कि जब आपका मन किया तब आपने झाड़ू देना शुरू कर दिया। झाड़ू का भी एक नियम बना लो कि जब सूर्य उगता है, उगते समय सूर्य से पहले अपने घर में साफ सफाई कर लें, क्योंकि पाँच से छः बजे का समय ईश्वर वेला होता है। उस समय धरती पर देवी देवताओं का आगमन होता है। अगर उस समय आप अपने घर में झाड़ू देते हैं, आप ईश्वर वेला के समय अपने घर की साफ सफाई करते हैं, तो भगवान श्री विष्णु और माता लक्ष्मी, भगवान श्री कृष्ण आपसे बहुत खुश होते हैं। ईश्वर वेले के अंदर अपने घर की साफ सफाई करने के बाद आप अपने मंदिर की साफ सफाई भी अवश्य करें और सुबह उठते ही अपने घर की पूजा अर्चना करें। माता लक्ष्मी और भगवान श्री कृष्ण को खुश करने का प्रयास करें। धूप बत्ती करें, इनके आगे फूल चढ़ाएं और फूल रेडीमेड नहीं होने चाहिए। अच्छे फूल, खुशबू वाले फूल आप देवी देवताओं को उनके चरणों में चढ़ाएं तो देवी देवता आपसे खुश रहेंगे। इसके बाद आप अपने घर की साफ सफाई में लग जाएं। साफ सफाई सूर्य उगने से पहले पहले हो जानी चाहिए, क्योंकि इस वेला में माँ लक्ष्मी बहुत खुश होती हैं।
साफ सुथरे घर में जब देवी आगमन करती हैं तो देवी का दिन भी खुशी से भर जाता है। अगर आपके घर में गंदगी मची हुई है, कचरा आपके घर में भरा पड़ा है, तो देवी देवता आपके घर में पाँव भी नहीं रखेंगे। और बिना समय अनुसार झाड़ू देना भी आपके घर को गरीब बना देगा। जब मन किया झाड़ू उठा लिया और देना शुरू कर दिया, ऐसा नहीं करना है। क्योंकि दोस्तों, हिंदू धर्मशास्त्रों और वास्तुशास्त्रों और ज्योतिष शास्त्रों में कहा गया है कि जब घर का सदस्य घर से बाहर किसी काम के लिए जाता है तो उसके जाने के उपरांत झाड़ू देना बहुत ही बड़ा अपशगुन माना जाता है। इस बात का भी ध्यान रखें कि बेवक्त झाड़ू देना आदि आपको गरीब बना देगा। बेवक्त जो भी काम कर होता है उसे वक्त अनुसार ही करने में आपकी भलाई है। जो काम आपके घर में वक्त के अनुसार होंगे, माता लक्ष्मी उन कामों से बेहद खुश होती हैं। माता लक्ष्मी को अगर आप खुश करना चाहते हैं तो आपको माता लक्ष्मी के नियम अनुसार अपने जीवन को ढालना होगा। जो लोग माता लक्ष्मी को खुश करते हैं उन्हें नियम अनुसार उन नियमों को फॉलो करके अपने घर को vastu रूप चलाते हैं तो आपके घर में हमेशा खुशियों का वातावरण बना रहेगा और माता रानी की कृपा आपके ऊपर बनेगी। दोस्तों, हर इंसान माता की कृपा पाना चाहता है। हर इंसान चाहता है कि उसके ऊपर देवी लक्ष्मी की कृपा दृष्टि बनी रहे। माता लक्ष्मी और भगवान श्री कृष्ण, इन दोनों की कृपा दृष्टि अगर आपके ऊपर रहेगी तो आप जीवन में कभी भी गरीब नहीं बनोगे। आप झाड़ू से संबंधित कई ऐसे उपाय हैं जिन्हें करने के बाद आप अपने जीवन में हमेशा खुशियों से रह सकते हैं, क्योंकि हिंदू धर्म में झाड़ू को बहुत ही पूजनीय माना गया है। इसलिए आपको झाड़ू के जो उपाय हैं, इन उपायों को आपको अवश्य करना है ताकि आप अपने जीवन में हमेशा खुशियों से रह सकें और आप हमेशा अपने जीवन में तरक्की पा सकें। तो दोस्तों, हिंदू धर्म शास्त्र कहते हैं कि सर्वप्रथम झाड़ू को किस समय लगाना चाहिए, कि Jhaddukeupay हमें करने चाहिए। कई ऐसे भी उपाय होते हैं जिन्हें करने से हमारे जीवन की दरिद्रता हमारे जीवन से निकल जाती है। तो दोस्तों, आप इस बात का खास करके ध्यान रखें कि शाम को जब अंधेरा हो जाए तो इसके बाद आपको घर में झाड़ू कभी भी नहीं लगाना चाहिए। दोस्तों, जो व्यक्ति सपने में नई झाड़ू लेकर अपने आप को खड़ा देखता है, कई बार आपके सपने के अंदर ऐसा होता है कि इसका अर्थ है कि सौभाग्य का प्रतीक है, आपका कुछ अच्छा होने वाला है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। धन्यवाद।